नमस्कार दोस्तों, एक और बारी फिर से आप सभी का Tamasha bhawan चैनल पे स्वागत है। आज हम ग्रंथ के बारे में चर्चा करेंगे और वो ग्रंथ है बृहदेशी ग्रंथ, जो कि Matang जी ने लिखा था। मैंने नाट्यशास्त्र के ऊपर भी एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। और इस ग्रंथ का जो डिटेल pdf है, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी लिखी हैं जो शायद इस वीडियो में कवर ना हो, तो वो pdf आप एक्सेस कर सकते हैं अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे तो। तो अगर आपने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो अभी जाके ज्वाइन कीजिए ताकि आप उस pdf का एक्सेस ले पाएँ। तो चलिए अब शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम Matang जी के बारे में कुछ बातें हैं जो फैक्ट्स हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। ऐसा बोला जाता है कि Matang ने किन्नरी वीणा और धातु की वंशी मतलब बंसी का आविष्कार किया था। ये एक चित्रा वीणा वादक भी थे और सर्वप्रथम इन्होंने ही वीणा पर पर्दे लगाए थे। इन्होंने सात स्वरों के रंग, देवता आदि का वर्णन किया था। इन्होंने एक द्वादशा स्वर मूर्छना करके एक सिद्धांत दिया था जो हालांकि सिद्ध नहीं हुआ, पर हम इसके बारे में भी थोड़ा पढ़ेंगे। और इन्होंने गंधार ग्राम का भी उल्लेख किया था। जैसे इन्होंने सर्वप्रथम वीणा पर पर्दे लगाए थे, वैसे ही इन्होंने राग शब्द का भी प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, ऐसा बोला जाता है Matang जी ने ही किया था। काल जो है इसका वो छठी से आठवीं शताब्दी के बीच में माना जाता है और ये ऐसा बोला जाता है कि ये गुप्ता काल का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ था। मतलब गुप्ता पीरियड जो था हमारे इंडिया में, उस टाइम पीरियड का ये बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ था। अब देखिए, इस ग्रंथ में देशी संगीत के स्वरूप को फर्स्ट टाइम पूर्ण रूप से प्रस्तुत किया गया था। शायद इसी वजह से इस ग्रंथ का नाम क्या पड़ गया था, बृहदेशी ग्रंथ, क्योंकि देशी संगीत के बारे में अगर किसी ग्रंथ में सबसे पहले चर्चा हुई है तो वो कौन सी है, बृहदेशी ग्रंथ। अब देखिए, चैप्टर्स के बारे में देखते हैं। चैप्टर्स के बारे में बहुत ज़्यादा मतभेद है, कहीं कुछ और लिखा है, कहीं कुछ लिखा है। क्यों लिखा है ऐसा? क्योंकि बृहदेशी ग्रंथ जो है वो पूरी तरीके से अवेलेबल नहीं है, ये खंडित व्यवस्था में अवेलेबल है। और महाराणा कुंभ जी जो है वो इस ग्रंथ के बारे में जानते थे। उन्होंने भी अपने ग्रंथ संगीत राज में इसका बृहदेशी ग्रंथ का जिक्र किया हुआ है। उनके हिसाब से इसमें टोटल वैसे देखा जाए तो सेवेंथ चैप्टर है, जिसमें से छः चैप्टर तो ऐसे हैं जिनके बारे में हमें पढ़ने को मिल जाएगा, पर जो सातवां चैप्टर है, ऐसा बोला जाता है कि वाद्य के ऊपर ये चैप्टर था, इसके बारे में कुछ भी उपलब्ध नहीं है। कुछ कुछ कहते हैं नृत्य के बारे में भी इस ग्रंथ में बताया गया है, पर इसका भी कहीं पे भी ठोस प्रमाण जो है वो हमें नहीं मिलता है। इसीलिए इसके चैप्टर्स में जो है वो बहुत कंफ्यूजन है कि सिक्स है, सेवन है या फाइव है। वैसे सिक्स है और सेवन भी हो सकता था अगर वाद्य के बारे में हमें थोड़ा कुछ मटेरियल मिल जाता, पर ऐसा नहीं हुआ। इसीलिए आप सिक्स या सेवन चैप्टर्स जो हैं इसमें मान के चलिए।
अब देखिए, प्रथम अध्याय में सबसे पहले ध्वनि के बारे में इन्होंने बताया और ध्वनि के दो प्रकार बताए हैं, व्यक्त और अव्यक्त। वर्ण के बारे में भी इसी अध्याय में बताया हुआ है, देशी संगीत के बारे में बताया है और लिखा है जो बालकों, नारियों, ग्वाल या राजाओं द्वारा आनंद से गाया जाता है वो देशी संगीत है। वही मार्गी संगीत क्या है, जो आलाप से है, ग्राम से है या मूर्छना से है, मतलब एक तरीके से निबद्ध है, उसको मार्गी संगीत बोला है। और इसके भी दो प्रकार बताए हैं, जो है अनिबद्ध और निबद्ध। नाद के बारे में बताया है, ऐसा बोला है कि धातु से उत्पन्न हुआ है और इसके कितने भेद हैं, पांच भेद हैं, सूक्ष्म, अति सूक्ष्म, व्यक्त, अव्यक्त, कृत्रिम। ओके, श्रुति के बारे में बता रखा है, दो प्रकार दिए हैं, स्वर और अंतरश्रुति। मंडल प्रस्तार से मतंग ने श्रुतियों को निर्धारित किया है। किसके द्वारा निर्धारित किया है? मंडल प्रस्तार से। षडज ग्राम से उत्पन्न मंडल को क्या बोला गया है? श्रुति मंडल बोला गया है। देखिए, पहले ही चैप्टर में और भी क्या चीज़ें बताई हैं इन्होंने, सात प्रकार के स्वरों के नाम बताए हैं, आर्चिक, गाथिक, सामिक, स्वरांतर, औडव, षाडव और संपूर्ण। आर्चिक में एक स्वर है, गाथिक में दो स्वर है, सामिक में तीन, स्वरांतर में चार, औडव में पाँच, षाडव में छः और संपूर्ण में कितने स्वर हैं? सात स्वर हैं। ग्राम के बारे में भी बताया है इन्होंने, गंधार ग्राम के बारे में भी बताया है और ऐसा बोला है कि ये आम मनुष्य नहीं गाते, ठीक है। मूर्छना के बारे में बताया है, कहा है आरो अवरो क्रम वाला स्वर समूह जो है वो मूर्छना कहलाता है। इसके भी दो प्रकार बताए हैं। अब देखिए, इधर गौर फरमाने वाली बात यह है कि बाकी ग्रंथकारों ने सिर्फ सात स्वर वाले ही मूर्छना बताए हैं, पर इन्होंने बारह स्वर वाले मूर्छना भी बताए हैं और इसी को क्या बोला गया है, द्वादशा स्वर मूर्छना। तान के बारे में इन्होंने कहा है मात्र आरो क्रम वाला स्वर समूह के जो है वो तान है। आरो अवरो वाले जो स्वर समूह का क्रम है उसको तो मूर्छना कहा है, वहीं आरो क्रम वाला जो स्वर समूह है उसको तान बोला है। अलंकार इन्होंने टोटल थर्टी थ्री दिए हैं, जिसका नाम मैंने pdf में लिखा हुआ है। अगर आप उस pdf का एक्सेस चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। सेकंड चैप्टर के अंदर जो जाति प्रकरण से रिलेटेड है, इसके अंदर अट्ठारह जातियाँ बताई हैं और ये भी बताया कि किस ग्राम से कितनी जातियाँ निकल रही हैं और जाति लक्षण कितने बताए हैं, दस। तीसरे अध्याय के अंदर जो राग लक्षण के नाम से जाना जाता है, इसी अध्याय के अंदर सर्वप्रथम राग का उल्लेख मतंग ने किया है। गीतियों के वही देखिए जो मैं बात कर रही थी, इधर गीतियों के भेद कितने दिए हैं इन्होंने, सेवन दिए हैं। शुद्धा जिसको चौकशा भी बोला जाता है, भिन्ना, गौड़ी, राग, साधारण, भाषा, विभाषा। उन्होंने ग्राम रागों का जो उल्लेख है वो किस प्रकार किया है, देखिए शुद्ध राग की संख्या इन्होंने पाँच दी है, भिन्न की पाँच, गौड़ की तीन, राग वेसर मतलब राग को वेसर भी बोलते हैं, इसकी आठ, साधारण की सात, भाषा राग की सोलह और विभाषा राग की बारह।
राग को दो वर्गों में इन्होंने बांटा है, पहला है ग्राम राग, दूसरा है देशी राग। अब देखिए चौथा अध्याय जो है पूरा भाषा से मतलब संबंधित है, तो भाषा राग के भेद इन्होंने चार बताए हैं। है नेक्स्ट देखिए जो हमारा फिफ्थ चैप्टर है उसके अंदर इन्होंने क्या किया है, देशी राग को तीन वर्गों में डिवाइड किया है, रागांग, भाषांग और क्रियांग। भाषांग के बारे में इन्होंने बोला है कि इसके अंदर कितने राग हैं, छह रागों का वर्णन इन्होंने इसमें किया है। सिक्स्थ अध्याय के अंदर इन्होंने प्रबंध के बारे में बताया है। देशी प्रबंध के बारे में इन्होंने बोला है कि ये असंख्य है, वहीं इन्होंने 48 प्रबंधों का वर्णन भी किया हुआ है। बाद में फिर इन्होंने गीत के दोष का उल्लेख भी किया है, पर लेकिन वो पूरी तरीके से अवेलेबल नहीं है। ठीक है, अब इसी के बाद एक सेवेंथ चैप्टर था जो वाद्य से रिलेटेड था, पर उसका कोई मटेरियल अवेलेबल नहीं है, इसलिए उसके बारे में ज़्यादा जानकारी देना मुश्किल है। अब देखिए ये जो मैं आपको बता रही थी द्वादशा स्वर मूर्छना के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ते हैं, जो किसने दिया था, मतंग जी ने ही दिया था। तो इस मूर्छना का प्रयोजन मतंग ने किस लिए किया था, त्रिस्थान प्राप्ति के लिए किया था। मतलब प्रत्येक मूर्छना में मंद्र, मध्य एवं तार तीनों स्थानों की प्राप्ति बताया है। इस हेतु प्रत्येक मूर्छना में सात की अपेक्षा कितने स्वर लेने का विधान रखा, बारह स्वर लेने का। भरत ने कितना रखा था, सेवन रखा था, पर इन्होंने कितना रखा, बारह रख, बारह रखा। ठीक है, किंतु वास्तव में मतंग ने द्वादश द्वादशा स्वर मूर्छनाओं के जो आरंभ स्थान कहे हैं उनसे इस प्रयोजन की सिद्धि नहीं होती है। और मतंग की मूर्छना का क्रम क्या था, आरोही था। वहीं भरत की मूर्छना का क्रम क्या था, अवरोही था। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। So that's it for the video. Thank you so much for watching.